फेस्बुक पर फर्ज़ाइए फेस्बुक पर फर्जी प्रोफाइल बनाकर लड़कियों को अश्लील मेसेज वब विडियो भेजने वाले 20 वर्षिय जिम ट्रेनर को दक्षिन पश्चिमी जिला के साइबर सेल और पुलिस स्टेशन सागरपुर की संयुक्त टीम ने गिरफतार किया है साइबर स्टालकर की पहचान विकास कुमार के रूप में हुई है यह महिलाओं के नाम से फर्जी फेस्बुक प्रोफाइल बनाकर 100 से ज्यादा लड़कियों को अश्लील मेसेज वब विडियो भेज शुका है पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है पुलिस ने बिना समय गवाय महिला की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया चूनकी मामला महिला की सुरक्षा से जोड़ा था साइबर सेल साउथ वेस्ट और पुलिस स्टेशन सागरपूर की संयुक टीम बनाकर शिकायत की ततकाल जाज शुरू की गई थी ACP अवनींद्र जैन ने साइबर सेल इंस्पेक्टर रमन कुमार सिंग और सागरपूर पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर हरीश चंद के नित्रत्व में एक टीम का गठन किया जिसमें ASI नीरज ASI राकेश हेड कॉंस्टेबल वीरिंद्र महिला कॉंस्टेबल पूजा को शामिल किया गया पुलिस टीम ने साइबर स्टालकर की फेस्बुक प्रोफाइल की जाज शुरू की चानबीन में यह पता चला कि साइबर स्टालकर ने यह ID गलत इस्तेमाल के लिए ही बनाई है साथ ही पुलिस को मोबाइल नंबर 9667984088 का भी पता चला जिस पर फेस्बुक को ऑपरेट किया जा रहा था यह नंबर किसी रियाज उद्दीन के नाम पर था पुलिस की टेकनिकल टीम ने अपनी जाच में यह पाया कि आरोपित साइबर स्टालकर शिकायत करता महिला के घर के आसपास का ही रहने वाला है साइबर सेल ने साइबर स्टालकर का पता लगा लिया आरोपेट साइबर स्टालकर की पहचान दश्रतपुरी के 22 वर्षिय जिम ट्रेनर विकास कुमार के रूप में हुई पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया गया लगातार पूचताच के दोरान साइबर स्टालकर विकास कुमार ने खुलासा किया कि वो अशलील विडियो देखने का आदी है उसने लड़कियों के नाम पर तीन फरजी फेस्बुक आईडी बनाई हुई है इन फरजी फेस्बुक प्रोफाइलों से लड़की बनकर लड़कियों को दोस्ती का संदेश भेजता था कुछ शैट के बाद वो लड़कियों को अशलील विडियो और संदेश भेजता था उसके बाद उन्हें यौन संबंद बनाने के लिए प्रेरित करता था साइबर स्टालकर ने शिकायत करता महिला को देखा हुआ था जो उसकी पड़ोसन थी आरोपी ने यौन संबंद बनाने के लिए शिकायत करता महिला को पहले लड़की बंकर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी फिर धीरे धीरे अश्लील संदेश और विडियो भेजने लगा फरजी फेस्बुक प्रोफाइल के इस्तेमाल से उसने 2000 से ज्यादा लोगों को फ्रेंड बना रखा था पूचताच में उसने बताया कि वो अभी तक 100 महिलाओं को अश्लील मेसेजव विडियो भेज शुका है साथ ही कई बार वो नगन होकर महिलाओं से विडियो काल भी करता था आरोपित ने पुलिस को बताया कि वो पिछले डेर साल से लड़कियों को अश्लील मेसेजव विडियो भेज रहा है आरोपी ने शीतल ठाकुट, पूजा कुमारी और शिवानी गुपता के नाम से तीन फेस्बुक प्रोफाइल बना रखी थी आरोपी की गिरफतारी के बाद साइबर सेल दक्षिन पश्चिम ने फेस्बुक से हटवा दिया है गिरफतार आरोपी 22 वर्शिय विकास कुमार दिल्ली के दश्रत पूरी का रहने वाला है और जिला मेरट यूपी का स्थाई निवासी है हाला कि जन्म से ही वो अपने माता पिता के साथ दिल्ली में रह रहा है वो अध्वारका के सैक्टर चार स्थित एक जिम में ट्रेनर है आरोपी ने बारहवी कक्षा तक पढ़ा है वो अश्लील वीडियो देखने का आदी है जिसकी वजह से पिछले डेड़ साल से फरजी फेस्बुक आइडी बना कर लड़कियों महिलाओ से लड़की बंग कर अश्लील बाते करता था फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है और आगे की जाच में जुड़ गई है संसनी ओफ इंडिया नेटवरक अपने आसपास होने वाले क्राइम से सजग रहने और क्राइम वीडियो देखने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइब शेयर और अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि हर क्राइम से आप रहे जा ग्रूप